दिल्ली की जेल में बंद कुख्याद गैंक्स्टर काला जठेडी लगतार कम्सोर पड़ रहा है। उसकी ताकत को दिल्ली पुलिस तभा करने में शिदत से जटी है। जिसके तहट पुलिस ने जठेडी के दाई हाथ माने जाने वाले शार्प शूटर प्रवीन उर्फ टोना को गिरफ्तार करने में काम्याबे हासल की है। देखे, द्वारका पुलिस के गिरफ्त में आया ये काला जठेडी का शार्प शूटर प्रवीन उर्फ टोना है। शार्प शूटर ने कारोबारी के घर के बाहर फारिंग की थी आरोपी कारोबारी से 20 लाख रुपए के रंगदारी मांग रहा था पुलिस को 10 फरवरी की रात 11 बज़ शिकायत मिली थी इसके बाद दिल्ली पुलिस ने आरोपी की तलाश शुरू की इस दौरान 14 फरवरी को पता चला कि शार्प शूटर टोना जजज़र में रेल्वे लाइन के आसपास मौजूद है पुलिस टीम फॉरण मौके के लिए रवाना हो गई और शार्प शूटर को दबोच लिया इस पर पहले से कई आप राधिक केस दर्ज हैं आरोपी प्रवीन दिल्ली के नचफगर इलाके करहने वाला है और घोशत बीसी है अब गिरफ्त में लेनी के बाद दिल्ली पुलिस इस शार्प शूटर की पूरी क्राइम कुंडली खंगाल रही है ब्यॉरो रिपोर्ट नवदीब टुडे